हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Kali Daal, यानी कि ब्लैक उड़द की दाल हम बनाएंगे, जिसे Dal Makhani भी आप कह सकते हैं, जिसमें मैं इस्तेमाल कर रही हूँ आज सोयाबीन के दाने और उसके साथ मैं डालूँगी राजमा। ये बड़ा वाला राजमा है, ब्राउन राजमा। तो चलिए इसकी प्रोसेस को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने राजमा और सोयाबीन को भिगो दिया है पानी में, साथ ही ये Kali Daal में भी मैं पानी डाल देती हूँ। ये स्प्लिट उड़द है, आप होल उड़द भी ले सकते हैं, टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे। तो ये मैंने रात में भिगोया था, अभी ये सुबह में करीब सात से आठ घंटे के भीगने के बाद ये दाल बिल्कुल तैयार हो गई है भीग कर। तो सबसे पहले हम इन दानों को उबालेंगे। इसे मैंने कुकर में डाल दिया है, इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे, थोड़ा नमक डाल देंगे और इसे दो प्रेशर आने तक तेज़ आंच पर उबालेंगे और पाँच मिनट के लिए कम आंच पर पकने के लिए रखेंगे। ये देखिए कुकर का प्रेशर निकल गया है, इसे हम दबाकर देखते हैं, ये राजमा बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। अब ये जो Kali Daal थी इसे मैंने अच्छे से धो लिया है, लेकिन याद रखिए हमें इसका छिलका नहीं निकालना है। अगर आप ज़्यादा रगड़ कर धो देंगे तो इसका जो छिलका है पूरा निकल के आ जाता है बाहर, तो वो हमें नहीं करना है। इसे हमें साबुत छिलकों के साथ ही बनाना है। तो मैंने बस दो से तीन बार पानी से हल्के हाथों से इसे धो लिया है। अब इस दाल को भी हम कुकर में डाल देंगे। ये दाल बहुत जल्दी पक जाती है, इसे बहुत ज़्यादा हमें कुक नहीं करना है जैसे हमने राजमा को कुक किया था। तो यहाँ पे मैंने सारी दाल इसमें डाल दी है, इसमें पानी डाल दिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हरी मिर्च, तीन से चार हरी मिर्च है, एक प्याज है जिसे ऐसे ही रफली काट लिया था मैंने। साथ में मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच काली मिर्च, एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक, आधा चम्मच हल्दी और स्वाद अनुसार नमक। अब हम इस दाल को पकने के लिए रखेंगे। एक विसल तेज़ आंच पर आने देंगे और दो मिनट के लिए कम आंच पर पकाएंगे। अब हम इसके लिए एक तड़का तैयार करेंगे। तो यहाँ मैंने कढ़ाई गर्म किया है, इसमें मैंने डाला है दो चम्मच सरसों का तेल, सूखी मिर्च और साथ में ऐड कर रही हूँ तेज़ पत्ता और उसके साथ में डाल रही हूँ आधा चम्मच जीरा। जीरा तड़कने लगेगा तो उसमें हम डालेंगे लहसुन, कटा हुआ लहसुन। बहुत सारा लहसुन है, करीब दस से पंद्रह लहसुन की कलियाँ मैंने बारीक बारीक काट ली थी। इसके साथ ऐड करेंगे एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक, इसे भी हम थोड़ी देर फ्राई करेंगे। इसके फ्राई होने के बाद इसमें हम कटा हुआ प्याज डालेंगे, इसे भी हम अच्छे से फ्राई करेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। प्याज को बीच-बीच में चलाते रहें ताकि ये नीचे से जले नहीं। और ये देखिए प्याज ऑलमोस्ट फ्राई हो गया है। इसमें मैं ऐड कर रही हूँ कुछ सूखे मसाले जैसे कि धनिया पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर और गरम मसाला पाउडर। ये सभी सूखे मसाले कम आंच पे दो मिनट के लिए हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। मसाला फ्राई होने के बाद हम इसमें डालेंगे कटे हुए टमाटर। यहाँ तीन मीडियम साइज़ के टमाटर थे जिसे मैंने बारीक काट लिया था। इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे।
और इसे ढककर पाँच से सात मिनट पकने के लिए रखेंगे, जिससे टमाटर सॉफ्ट हो जाए। और देखिए ये टमाटर बिल्कुल पक चुका है। तब ये जो दाल हमने उबाला था इसे हम डाल देंगे। देखिए दाल बहुत अच्छे से परफेक्टली पककर तैयार हुआ है, बिल्कुल भी ओवर कुक नहीं हुआ है। अब हम इसमें फ्रेश क्रीम या दूध के ऊपर की मलाई डालेंगे। यहाँ मैंने दो से तीन चम्मच मलाई इसमें डाला है। इसे अच्छे से पाँच से सात मिनट तक उबलने देंगे और ये देखिए दाल बहुत अच्छे से मिक्स होके एक सार हो गया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ घी। घी आप ज़्यादा से डालिए, दो से तीन चम्मच घी मैंने इसमें डाला है, जिससे इसका फ्लेवर आएगा बहुत अच्छा। और साथ में मैं गार्निश कर रही हूँ हरे धनिए से। तो लीजिए दोस्तों, हमारा लाजवाब स्वादिष्ट दाल मखनी बिल्कुल तैयार है, ये देखिए। और बस अब इसे आप रोटी, नान, पराठों के साथ या फिर जीरा राइस या घी राइस के साथ परोसिए, लोग उंगलियां चाटते रह जाएंगे। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।